हरो दोस्तों स्वागत है आप सभी का दाश्ट्री अड़्डा पर और इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा चैप्टर फाइब पिरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट क्लास टेंथ एंसी आर्टी साइंस का यह चैप्टर है और हम इसके कोशन आंसर जितने भी कोशन आंसर जो है एंसी आर्टी की बुक में दिये हुए हैं उन सब के सॉलूसंस को अच्छे से समझेंगे इस वीडियो में आपको जि मैं आपको समझाऊंगा तो आपको यह वीडियो लाश्ट तक पूरा देखना है और इससे पहले चार चैप्टर थे हमारे वह कंप्लीट हो चुके हैं आपके आप चैनल पर प्लेलिस्ट में जा करके वहां से अपने कोशन के आंसर देख सकते हैं और अपने सारे चैप्टर टी डॉट एमी यह टेलिग्राम का जो है वह एक्सटेंशन है और दा इस्टडी अड़ा यही आप लिखके सर्च करेंगे तो आपको एक गुरूप मिल जाएगा उसमें जॉइन कर लीजेगा तो वहां पर आपको जो है यह इसका पीडिएफ में डाल दूंगा ठीक है तो आज के जो हमारे कोशन से वह स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर के तो इस चैप्टर में हमारा पहला कोशन यह है डिड दा डॉबे राइनर स्ट्राइड ऑल्स एक्जिस्ट इन पॉलम ऑफ न्यू लेंड्स ऑक्टेव कंपेर एंड फाइंड आउट तो क्वेशन क्या है कि डॉटर और फाइर ने जो अपना स्ट्राइल लौद ब्लॉब इर्यक नियूम जिसे हम कहते हैं और न्यू लैंड स्ट्राइड नियूम है इन दोनों को कपेर करना है और क्या उसमें एडिस्ट करता है तो ये भी मताना है ठास ध्लकैर डोबिमर्शो के जो ठ्रारिय क्यार राइनर का लॉव और न्यू लैंड्स का लॉव यहां दिख रहे हम आते हैं अंसर पर समझें पहले इस बात को तो डॉबनाय राइनर ने जो ट्रायड लॉव दिया वह क्या था कि उन्होंने जो एटम्स थे उन्हें एटमिक मास के बढ़ते किरम में अरेंज किया एटमिक मास को इंक्रीजिंग ओडर में अरेंज कर दिया increasing order of atomic mass और क्या पाया कि जैसे lithium, sodium और potassium इनको हमने बढ़ते किरम में अगर रखते हैं तो जो पहला है ये पहला है element ये दूसरा इन्होंने इस तरह से कुछ elements find किये जिनें इस किरम में रखा जा सके और उनमें पहले और तीसरे का जो atomic mass का average अगर हम निकालें पहले और तीसरे के atomic mass का average निकालें तो वो दूसरे के atomic mass के बराबर आता है ये था डोबे राइनर का त्रियक नियम जो उन्होंने कुछ fix elements के लिए लिया था जैसे lithium, sodium, potassium तो lithium और potassium का जो atomic mass है उसको अगर add करके आप divide by two करेंगे तो sodium का atomic mass आ जाएगा इसी तरह से calcium, strontium और beryllium ठीक है calcium, bromine, iodine तो यहाँ पर भी calcium और iodine का अगर आप atomic mass जोड करके उसका average लेंगे तो तो कुछ ही element के लिए उन्होंने यह नियम find out किया ठीक है यह डोबे राइनर का था और newlands octave लो क्या था वो भी आप देख लें तो newlands का जो octave लो था उन्होंने क्या किया elements को atomic mass के increasing order में increasing order में 1234567 इस तरह से रखा जो समय ग्याद थे और उन्होंने देखा कि आठवा जो element उन्होंने जब यहां पर रखा तो उसकी property जो पहला element था उसके जैसी सेम थी तो उन्होंने इसलिए इनको जो है इस किरम में रखा साथ के बाद आठवा element जो जिसके नीचे आया उनकी property उन्होंने उसके अनुसार सेम मानी जैसे lithium के नीचे यह sodium potassium तो यहां पर यह column देखो lithium sodium potassium लीथियम sodium potassium यह newlands octave में मिल रहा है और लीथियम sodium potassium यह वाला column डेबो राइनर के ट्राइड में मिल रहा है यानि जो हमारा यह question था डिड़ डेबो नाइनर कहां exist करता है देखो lithium potassium sodium यह डेबो नाइनर के ट्राइड में भी है और second column of newland octave में भी है second column of newland octave में भी है मैंने यहां पर अभी आपको दिखाया तो हमारा compare भी हो गया हमने find out भी कर लिया और इसको visualize भी करके हम देख चुके तो clear हुआ clear हुआ कि lithium sodium potassium में एसे ही column में exist करते हैं जैसे डेब उ राइनर के triad में हैं और जैसे newland के octave में दोनों से माटीश करते हैं दोनों को हमने समझ भी लिया एक बार फिर से बता लेता हुँ कि ये उन्हों लोज है क्या ठीक है एक बार फिर से देख लो तो डेबनाइनर का क्या लोज है इन्होंने क्या किया कि कुछ elements find किये जिन्हें increasing order में arrange करने पर फर्स्ट और थर्ड के atomic mass का average कि फर्स्ट और थर्ड के atomic mass के बराबर था इसी बेस पर इन्होंने अपना लो दिया उसी को हम कहते हैं डेबनाइनर ट्रायड लो फर्स्ट और थर्ड element के atomic mass का average जो है वो second element के atomic mass के बराबर और newland में क्या है कि इन्होंने elements को बढ़ते किरम में atomic mass के बढ़ते किरम में increasing order of atomic mass उसमें arrange किया और पाया की जब हम arrange करते हैं तो इनको arrange करने के बाद जो आठवा element हमारा है यह साथ हो गए आठवा element जब हम रखते हैं तो उसकी property जो है वह same है पहले element की जैसी first और eighth की जो properties है अगर हम उनको increasing mass के order में arrange करते हैं तो first और eighth element फिर इसी तरह से फिर बाद में साथ के बाद फिर आठवा element आएगा उसकी property same हो जाएंगी यानि वह एक ही कॉलम में आते चले जाएंगे तो जो एक कॉलम में आने वाले हैं जो हमारे एक कॉलम में आने वाले हैं उनकी properties क्या होंगी सेम होंगी यह newlands octave में बोला गया किलियर है दोनों रूट समझ गए और हमने देख लिया कि डवनेर ट्राइड जो है वह एक्जिस्ट करता है newland octave में ठीक है किलियर अब अगले question पर चलते हैं काफी बात होगी इसके बारे में next question देखिए कि वाट इस दा लिमिटेशन ओफ डॉबे राइनर क्लासिफिकेशन ने जो ट्राइड बनाए थे यह हमने पिछले question में बहुत डिटेल में डिसकस किया थे क्या बनाया था ठीक है थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं फिर से इन्होंने क्या रूल दिया इन्होंने कुछ और एलिमेंट्स को अरेंज किया बढ़ते किरम में इंक्रीजिंग और वे और इन्होंने पाय कि 1st और 3rd का जो एटमिकमांस का जो एवरेज है वो second element के एकवाल होता है जैसे लीथियम और पोटेसियम का अशुडियम के अशुडियम के अशुक्त के बराबर होगा कैलसियम और BerylHem का ऐटमिक मास का अवरेज ही इस ट्रॉंटियम के बराबर होगा इस तरह कैलसियम और आयोटीन के अटमिक मास का अवरेज ब्रॉमिन के बराबर होगा ये डेवो राइनर नहीं ये लो दिया बट इसकी कुछ लिमिटेसंस हैं हमें limitations समझनी है लो तो हमने यहापर देख लिया क्या limitations है question हमारा यह ही है limitations देखो इसका limited scope है limited scope क्यों है यह सभी elements पर apply नहीं हो सकता only applied to the small group of elements यहाँ पर भी देख रहे हो यह 9 elements के लिए यह table बनी होई है कुछ ही element पर apply होता है ठीक है for example calcium strontium barium यह work करता है ठीक है clear calcium strontium और beryllium इस पर work करता है strontium का average है strontium के atomic mass इन दोनों के average के calcium और beryllium के average के बराबर आता है ठीक है बट अगर हम chlorine bromine और iodine को देखें chlorine bromine और iodine को इन्होंने इस group में रखा यहां पर इन्होंने कहा कि chlorine iodine का जो atomic mass है उसको अगर divide by two करोगे तो bromine का atomic mass आएगा बट यह पूरी तरह exact नहीं आता यह fit नहीं बैठता यह averaging rule में fit नहीं बैठता ठीक है यानि exact atomic mass निकलके नहीं आता तो यह एक limitation हो गई ठीक है यहीं इन्हों element में जो इन्होंने आरेंज के उसी में यह rule fail हो जा रहा है ठीक है हमने यहां पर देखा उसी में यह fail हो जा रहा है तो यह फिर दूसरा यह incompleteness है incompleteness क्या है कि सभी element के लिए apply नहीं कर सकते note all elements form the need try there are many elements left out बहुत सारे element इसमें cover नहीं होते हैं like sulfur और भी कुछ example आप दे सकते हैं कुछ भी तो जो इसमें cover नहीं होते हैं फिर इसकी जो predictive power है वो नहीं है यह predict नहीं कर बारे में जो उस समय खोजे नहीं गए थे क्यों इससे हम उन elements के बारे में कुछ भी prediction नहीं कर सकते थे जो elements हमें पता ही नहीं थे जो कि आगे जाकर के mandleaf की जो periodic classification था उससे predict भी किया जा सकता था उन elements के बारे में जो तब तक पता नहीं थे तो इसलिए उसको ज्यादा जो है important माना जाता है और आगे हम इस chapter में उससे related questions को discuss करेंगे जब हम mandleaf के बारे में पढ़ेंगे ठीक है mandleaf ने जो periodic table बनाई थी और फिर हम देखेंगे modern periodic table के बारे में जो mandleaf से ही जो है उसको जो है modify करके बनाया गया था तो इसमें प्रिडिक्टी पावर नहीं थी यह प्रिडिक्ट नहीं कर सकता था उन नए elements की properties के बारे में जो scientists discover नहीं कर पाई थे तब तक यानि आगे की discoveries को प्रिमोट नहीं करता था तो इसलिए यह बहुत ही अन उप्यूक्त हो गया इन एडिक्ट हो गया ज्यादा यूजफुल सिस्टम नहीं था और इसलिए हम इसको ज्यादा importance नहीं देते हैं बस एक law था एक law के बारे में पहले लोग जानते थे इसलिए हमने इसको cover कर लिया पहले दो कोशन ज्यादा ज़रुत इसकी आपको नहीं पढ़ने वाली है आगे के यह कोशन भी हमने डिसकस किया था पीछे के कोशन में मैंने आपको बताया था न्यू लैंड लॉफ ऑक्टेव क्या था ठीक है फिर से बता देता हूं कि न्यू लैंड ने क्या किया कि एलिमेंट्स को अरेंज किया जैसे म्यूजिक में सारे गामा पा होता है ऐसे 7 कॉलम बनाएं और उन में जो है ऐलिमेंट्स को अरेंज किया इन इंक्रीजिंग आरॉडर ऑफ अट यामिग मास के बढ़ते किरम में इस तरह से और उन्होंने पाया कि जो आठवा है हमारे ठीक है उनमें जो chemical properties है यानि इन सब की chemical properties इस column की पहले column की दूसरे column की तीसरे column की जौथे column की इनकी chemical properties same according to newland newland का यह कहना था तो newland's octave law क्या है when we arrange the elements in increasing order of atomic mass then first element has the similar properties that as a eighth element ठीक है या eighth element has the similar properties as first element इस तरह से जो है वो column उन्होंने बना लिए ठीक है तो हर आठवा element जो है वो अपने property में समान था पहले element के अब हमें बात करनी है इसकी limitations पर नहीं रूल तो हमें पता है रूल हमने पहले question में भी देखा था अब भी देख लिया limitations क्या है limitations पर बात करते हैं it only work for the first few elements यह पहले ही कुछ elements पर बात जो है काम करता है उन पर ही ठीक से यह काम करता है उसके बाद pattern broke down हो जाता है उसमें गडबड आने लगती है जैसे आप देखेंगे ज्यादा आगे जाने पर calcium से आगे जाने पर iron कोबाल्ट और निकिल यह octave में fit नहीं बैठ थे देखो यहां पर आप ध्यान देंगे तो अगर आप calcium से आगे जाते हैं ठीक है iron की property oxygen के जैसी नहीं है sulfur के जैसी नहीं है इसी तरह से आप देखोगे कि निकिल और कोबाल्ट को जहां रखा गया क्या यह hydrogen और chlorine और fluorine जैसी properties रखते हैं नहीं रखते हैं तो यहां पर जो है गडबड हो जाती है गडबड कहां हो जाती है calcium से आगे के जो तक्वे हैं उनको अरेंज करने में problem आ जाती है फिक है वह जिस column में रखे जा रहे हैं वह स्कॉलम की जो properties है chemical property उन सारे element की सेम नहीं है फिक है यानि यह केवल first few elements के लिए या हम कह सकते हैं 20 elements के लिए ही यह काम करता है सिस्टम दूसरी बात new lands का जो क्लासिफिकेशन है वह इग्नोर कर देता है atomic number के concept को atomic number पर बात नहीं करता है क्यों क्योंकि इसमें किस पर अरेंज किया गया था atomic mass के बढ़ते किरम में in increasing order of atomic mass तो यहां atomic mass से अरेंज किया गया था हमारी जो modern periodic table है जो आपने देखी होगी बच्चो किताब में modern periodic table atomic number के बेस पर बनी है ना कि atomic mass के बेस ठीक है वहां atomic number के बेस पर उनको elements को arrange किया गया है ठीक है तो इसी लिए ऐसा होता है और इस table में आप देखोगे कि कोबाल्ट और निकल कोबाल्ट और निकल similar properties रखते हैं पर उन्हें एक साथ नहीं रखा गया था ठीक है क्योंकि उनका जो atomic mass है वह octave pattern को फॉलो नहीं करता ठीक है और similar properties हैं बट वह एक साथ नहीं है अलग-अलग उसमें चले जा रहे हैं कॉलम में और इसलिए वह octave pattern में फिट नहीं हो रहें atomic mass के according क्योंकि टेबल किसके according बनाई थी नियू लेंड ने तो इसलिए कोबाल्ट और निकिल को फिट करने में जो है प्रॉब्लम आती है यह प्रॉब्लम कब ठीक हो जाएगी जब हम देखेंगे यह बात आपको समझने हैं लिमिटेशन हैं इसकी और यही दो तीन कोश्चन जो है शुरू के जो थे वह डेवो राइनर लौ और न्यू लैंड्स लौ के बारे में हैं बाकि हम आगे जब भी बात करेंगे तो मेंडलीफ टेबल के बात करेंगे और फिर मॉडर्न करते हैं अब नेक्ट कोशन देखें यूज दम मेंडलीफ प्रियोडिक टेबल टू प्रिडिक्ट दफ फॉर्मुला ऑफ ऑक्साइड ऑफ फॉल्विंग ऐलिमेंट कोटेशियम कारबन ऐल्मॉनियम सिलिकन बेरेलियम तो हमें इनके ऑक्साइड के फॉर्मुले प्रिडिक टेबल यहां पर मेंडलीफ प्रियोडिक टेबल है जो मेंडलीफ ने 1969 में दी थी आप देख सकते हैं अब इनके ऑक्साइड हम प्रेडिक्ट करेंगे इस टेबल के अकॉर्डिंग ठीक है चलो देखते हैं अब आप देखो कि पहला जो एलिमेंट है यह ठीक है पोटेशिय कहां पर है पोटेशियम आपका यह को टेशियम टेबल में हम जर्येकस करके फिरस्टरोंट कर ऴ्लब तो इस तरह से हम देखें तो फर्स्ट गुरूप में है यहां पर पोटेशियम कहां पर है पोटेशियम फर्स्ट गुरूप में होने का मतलब है इसकी वैलेंसी हो जाएगी वन इसकी वैलेंसी हो जाएगी पोटेशियम की वैलेंसी हो जाएगी वन और ऑक्सीजन कहां पर है देखो oxygen की valency है 6, 8 करने के लिए इसको 2 और चाहिए, oxygen की valency हो जाएगी 2, इसमें valence electron 2, इसको 2 electron चाहिए, यह हम कह सकते हैं 2-, इसको 2 electron, यह एक छोड़ सकता है, तो इसको कह सकते हैं 1+, अगर इनकी valency को मैं cross करा दू, तो क्या बनता है formula, K2O, तो oxide हो गया, किसका oxide हो गया, potassium का oxide, K2O, इस तरह से हम इनके oxide पर डिक कर सकते हैं, आँ उसके formula बना सकते हैं, ठीक है, जैसे calcium, carbon को देखो, carbon 4 पर है, carbon group 4 में, group 4 में है, यह रहा, तो carbon की valency हो गई 4, 4 हो गई, 2, या ठीक है 4 electron ना चोड़ सकता है, नहीं सकता है, चार की sharing कर सकता है, ठीक है 4 electron की sharing कर सकता है, चलो मान लेते हैं, चार corridor की sharing कर सब्सक्राइक, मैंने ऐसे यहां पर represent कर लिया, oxygen, oxygen के 2 electron ले सकता है, अब 2, ठीक है, तो अब इन दोनों को तुम्हीं को क्रॉस करा के यहां रख़ दो फोर को यहां रख़ दो उफोर जब इसको सिंप्लिफाइब करोगे क्या बन जाएगा एलमुनियम गुरुप 3 में है तो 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 क्या बन जाएगा यह यहां पर यह थोड़ा सा इसको सब्सक्रिप्ट में लिख लेना जैसे मैं लिखें फिर सिलिकन गुरुप 4 में है सिलिकन गुरुप 4 में यह वैलेंसी 4 होगी ओक्साइड के लिए तो ऑक्सिजन 2 क्रॉस कराओ तो क्या बना Si2O4 सिंप्लिफाई कर लो तो क्या हो जाएगा SiO2 SiO2 यह इसका ऑक्साइड बन गया बेरेलियम का देखो गुरुप 2 में है तो गुरुप 2 में वैलेंसी 2 हो गई ओक्सिजन की भी वैलेंसी 2 हो गई तो ba2O2 simplify कर लो 2 से 2 की इसल तो क्या बनेगा ba2O oxide ओगया ba2O किलिर है किस तरह से हमने oxide बनाई उससे समझ में आ गए होगा मैंने चारों पाँचों बनाके बता दिये ठीक है इस तरह से हम oxides को easily बना सकते हैं ठीक है आप किसी का भी Oxide लिख सकते हैं अगर हमें उसकी वैलेंसी बता है ठीक है किलिया नेक्स्ट कोश्चन लेखें अब नेक्स्ट क्या कहता है देखो बिसाइड डेलियम विच अधर एलिमेंट अब जब मेंड लीफ ने अपनी पिरियोडिक टेबल बनाई थी तो उसने कुछ इस्थान खाली छोड़ा था देखो यहां पर जैसे आप देख रहें कुछ इस्थानों को खाली रखा था और यहां पर जो है कुछ एलिमेंट उसने नहीं खोजे थे ठीक है वह जगह खाली थी इस टेबल में आब वह जगह आपको दिख रही होंगी खाली थी यानि उसने प्रिडिक्शन के लिए भी जगा रखे थी कि आने वाले समय में यह एलिमेंट पाई मिल सकते हैं यह अटमिक मास्क खो पाने थी कोई हमेंद हम आर से यहां कह सकते हैं जर्मीण मूह के लिए झ Kingdom के जगह छोड़ी थी और भी wäre सारे इलिमेंट के लिग החषोडी थी आप दो नाम याद कर लीजिए ताकि आप बता पाएं कि कौन कौन से यह फो पर कोजने थे ठीक है या इनके लिए जगा रख जर्मेनियम इसकेंडियम का याद कर लीजिए और यह आप अपने एक्जाम में लिख सकते हैं किलियर है नेक्स कोशन पर चले अब देखे नेक्स कोशन क्या है वाटर्दक क्राइटेरिया यूज वाई में लीफ इन क्रियेटिंग इस पिरियोडिक टेबल क्या क्राइटेरिय किया था बताओ यह तो मैंने पिछले कोशन में आपको बताया है कि उसने किस बेसिस पर बनाई थी एक्टमिक मास के बेसिस पर देखो ध्यान दो जो में लीफ की सुरुवाती जो पिरियोडिक टेबल थी जो उसने 1669 में बनाई थी वह यूज किया था एक्टमिक मास यानि ashing order of atomic mass. Elements was arranged in increasing order of atomic mass. Elements को atomic mass के बढ़ते किरम में लगाया गया था. तो यह एक यूनिक क्राइटिरिया था उसके हिस सामय किसके साथ से? मेंड लीव के हिसाब से यह सोचा था उसने कहा कि यानि जैसे जैसे बढ़ता जाता है ठीक है उसके किरम में हम उनको अरेंज करें तो कुछ टाइम बाद आठवा नौवा या दसवा एलिमेंट या कुछ एलिमेंट को रिपीट करते हैं वही प्रोपर्टी केमिकल प्रोपर्टी जो पहले की थी तो इस तरह से उन्होंने अरेंज कर दिया ठीक है बड़ा बढ़ते क्रम में एटमिक मास के बढ़ते क्रम में जैसे न्यू लेंड ने किया था न्यू लेंड ने साथ के बाद आठवे को पहले के नीचे रखा और कहा कि पहले और आठवे की प्रोपर्टी सेम है इन्होंने थोड़ा सा एक चेंज किया कि कैल्सियम तक तो न्यू लेंड को फॉलो किया बट हाइडोजन को एक अलग पिर यहां पर पोटेसियम कैल्सियम प्रिया एक स्थान खाली छोड़ दिया ताटेनियम वैनेडियम क्रोमियम मैंग नीज और फिर यह तीन एलिमेंट जो है इनको बोला एड़त कॉलम ठेक है फैरस कोबार्ट और निकिल को एड़त कॉलम में रख दिया थे अलग अलग त सवारीके से बनाई मैंक्लिफ ने अबनी पिरियोड टेबल बट फॉर्मुला वही था इंक्रीजिंग और और अचके किरम NICK his फॉर्मूला वही था इंक्रीजिंग और ओमिक मासे के लास लांज बड़ेशिंग walk ओमिक मासे लास ठीक है next देखें अब यह कोशन देखो बहुत important question है why do you think the noble gas are placed in a separate group ठीक है यह noble gas को अलग group में क्यों रखा गया है ऐसा तुम क्यों सोचते हो कि यह अलग group में रखी गई है देखो आपने देखी होगी modern periodic table तो वहां पर अठारवे group में या अठारवे हम कह सकते हैं column में ठीक है ठीक है ठारवे column में जो रखी गई है वो सारे के सारे noble gas है ठीक है यह table आपने सभी ने देखी होगी इन noble gas है ठीक है helium, neon, argon, krypton, xenon, radon यह सब क्या है noble gases है क्यों रखा गया है अब क्या सोचते हैं ऐसा क्यों किया गया है इनको एक अलग group क्यों बनाए गया नोबल gas एक unique property है इन्हें हम ठीक है zero gas भी कहते हैं इनको zero gases के नाम से भी जाना जाता है इनको जीरो ग्रूप में रखा गया इनको कहां रखा गया इनको zero group में या 18th group 18th ठीक है वहां रखा गया है 18th group और 18th group को कभी-कभी zero group के नाम से भी जाना जाता है नोबल केस्ट फॉर्म डेर ओन गुरुप अपना गुरूप हैं क्योंकि इनका यूनी केमिकल भी एवेर यूनी केमिकल भी है दे और अन्रियक्टिव नोबल केस्थ का मतलब यह हैं हिंदी में कहते हैं अक्रिय गयस हैं अक्रिय यह यानि जो कृष्षा नहीं करती नॉन रिय और यह बहुत कम मात्रा में पाई जाती हैं एक्जिस्टिन वेरी स्मॉल अमाउंट इने पाई जाती है ठीक है और यह रियक्ट नहीं करती है किसी अधर किसे पीछे कारण ह्यां करते हैं एक्टनि करते हैं तो इनके ग्रूप में का में मैक्सिमम 2 हो सकते हैं और इसमें 2 हैं यहां के सेर्व में दो हो सकते हैं यहां एक कि यहीं कि जो यह दो इसेल यह चुछ सेल में जो इलेक्टरोंच सेये वह सअक्पेटली घुदे हैं सेल हा सिप्ले को तो दो ना तो किसी इलेक्टर लेने की जड़त है ना यह सपड़ देना की ज़िट तो नियुक्ति होते हैं तो multiplied अब है इनको को सेप्रेड गुरूप में इसी रखा गया गया और जिस उसको क्याते हैं गुरूप 18 या उसको नोबल गैस गुरूप भी बोलते हैं इनट गैस भी कहते हैं जीरो गुरूप भी कहते हैं कई सारे नाम है ठीक है तो मैंटेन दा और नाइजेशन आफ पिरियोटिक टेवल बेस्ड ऑन रिपीटिंग केमिकल प्रपर्टीज के अधार पर इस ओ देखे हुगें तो इन पर मैं काफी सारी बात कर चुका हूँ और इस कोष्टन में भी करने वाल हूँ तो आपको चीजें clear हो जाएंगे, आप पिछले questions ज़रूर करके, फिर next question को attempt किया करें, ठीके, तो इससे आपको help में लेगी कि पीछे के questions में क्या बात होई है, तब आपको आगे के questions अच्छे से समझ में आएगे, आप पीछे के सारे questions अच्छे से समझ लीजे, ठीके सारे questions क जो है अलग-अलग भी डालग है और पूरे chapter की playlist भी बनी हुई है, और एक complete video भी होता है, जिसमें सारे questions का बार होते हैं, तो आपको पूरा वीडियो भी देख सकते हो, या अलग-अलग सारे questions के वीडियो आप देख सकते हैं, जैसे भी आपको सो table लगे, बट पीछे के questions आ यह हम इस question में समझेंगे, ठीक है, तो देखें, सबसे पहले तो, जो मेंड लीव की periodic table थी, पीछे question देखेंगे, मैंने बताया था, उसमें elements को atomic mass के basis पर रहेंज किया गया था, in the increasing order of atomic mass, अब जो हमारी modern periodic table है, हम इस पर बात करेंगे, तो modern periodic table किस पर बेस है, atomic number पर बेस है, इस पर atomic number पर बनाने से कौन सी गलतियां, मैंड लीव की table की ठीक हो गई, समझो, क्या था कि जो modern periodic table है, इसको हमने atomic number पर बनाया, जो कि proton जितने होते हैं किसी atom में, उसका आधार पर atomic number decide होता है, अब यहां से आपको एक concept भी क्लिया जो जाएगा, किसी element में, atomic number जो होता है, वो ही उसमें number of proton के बरावर होता है, यह बात हमें पहले से भी क्लियर है, हमनें बहुत सारी chapter में यह समझी है, कि किसी element में जितने proton होते हैं, उतना ही उसका atomic number होता है, जब हमने बढ़ते हुए number of proton या atomic number के according, elements को arrange किया, ठीक है, तो यह ordering जो थी, यह ordering eliminates कर देती है, यानि को किस चीज को हटा देती है, जो inconsistency आ रही थी मेंडलीव की टेबल में, मेंडलीव की टेबल में एक inconsistency थी, जहां कुछ element जिनका higher atomic number था, higher atomic mass था, वो फिर भी पहले रखे गए थे, lower atomic mass वाले element से, lower atomic mass वाले element से, पहले रख दिये गए थे, जबकि उनका, जो है, वो atomic mass जो है, वो कम, ज़्यादा वाले पहले रख दिये, और कम वाले पीछे रख दिये, तो ऐसा था, उस टेबल में, आप देखोगे तो उसकी picture में, तो आपको ये चीज दिखेगी, चिकें, वहाँ पर कुछ elements ऐसे हैं, जो ज़्यादा atomic mass होते हुए भी पहले रखे हैं, और कम atomic mass वाला बाद में रखना है, यानि increasing order है करके, increasing order follow नहीं होता, क्योंकि chemical properties बल जाती है, और जब atomic number के according अरेंज किया गया, तो फिर वो जो error थी, या जो inconsistency थी, मेंडलीव टेबल में, वो modern periodic table में ऐसी inconsistency नहीं है, ठीक है, तो एक तो ये फाइदा हो गया, modern periodic table, atomic number के according मलाने से, कि वो inconsistency हट गई, दूसरा, कोबाल्ट और निकिल का इस्थान, ये बड़ा confusing था, मेंडलीव के periodic table में, अब यहाँ पर मैं आपको मेंडलीव का periodic table बाकी चीजें clear हो जाएं, दोनों को एक साथ रख लेते हैं, और चीजों को साथ साथ समझते चलते हैं, ठीक है, पहली तो error ये थी, कि जो atomic number पर क्या error थी, कि जो higher order है, higher atomic mass वाले जो element है, वो lower atomic mass से पहले रख दिए गए, कहां है, देखो, यहाँ पर देखो कि यह जो iodine है, atomic mass 127 है, ठीक है, पर यह यहाँ रखा है, और इससे पहले यह रख दिया गया है, 128 पर, और इसको क्या है, यह एक error दिख रहा है, यहाँ पर देखो, PB 207 है, उसको पहले रख दिया है, TA 180 से, तो यह error ऐसा आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है, ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे, तो LED का स्थान जो होगा, PB का, वो TA के बाद ही होगा, ठीक है, यहाँ पर यह रहा, TA, और यहाँ पर यह रहा, PB, तो यह modern periodic table में ऐसी गलती नहीं है, ठीक है, iodine का भी स्थान आप देख सकते हैं, यह रहा, iodine का स्थान, ठीक है, यहाँ पर, तो यह जो errors थे, वो error ठीक कर लिए गए, ठीक है, किस में, modern periodic table में, दूसरा, कोबाल्ट और निकिल को लेकर के बड़ा confusion था, कोबाल्ट का अटमिक नमबर है 27, और निकिल का है 28, अब इनका जब अटमिक मास आप देखोगे, तो अटमिक मास कोबाल्ट का जो है, वो है 58.99, और निकिल का है 58.69, तो अगर हम एक मास यंबीक मास के कोडिंग का आरेंज करेंग था निकिल काली होना चाहिए, कोबाल बात नमबर के एक काइंग कोबाल्ट in की अटमिकल बात में इसको उपरके अलेक के साथ देखते हैं तो निकार वो दिए मेज्बार करते हैं यही की अबनीन के साथ देख प्लेटीनम प्लेटिनम से नहीं मिलेगी कोबाल्ट की प्रोपरी जाहिए उसकी आर्रेंजमेंट किया गया को नौए गूरूप में रखा गया को निकल को दस्थान देखो गे तो यहाँ पर कोबाल्ट जो है यहां रखा थै है 58.9 और निकल 58.7 तो यह increasing order of atomic mass कहा हुआ यहां पर तो increasing order of atomic mass की बात थी न को यह तो अपना ही नियम फॉलो नहीं कर रहा है जो increasing order of atomic mass के बेस पर periodic table बनाई थी तो वह तो गलत हो गया नहीं यह तो decreasing हो गया मास तो कोबाल्ट और निकिल की पोजिशन भी इसके लों में यह गड़बड कर रही थी में ली प्रियोडिक टेबल में ऐसी अरव नहीं थी यह बात आपको समझ में आगी इस बीकॉज अटमिक नमबर डिक्टेट दा एलिमेंट्स आइडेंटिटी और यही कहा गया कि चैमिकल प्रोपर्टी जो है वह एटमिक नमबर से डिक्टेट होती है ना कि अटमिक मास से जो कि सुरुवात में तीनों डेवो राइनर न्यू लैंड और मेंडलीफ ने अपनी टेबल्स अटमिक मास के बेसिस पर बनाई थी ना कि अटमिक नमबर के बेसिए क्योंकि उ और शूद्च के इस्थान को लेकरके बड़ी प्रोब्लम होती थी आइसो टोप्स क्या होते है इसो टॉप्स कि मैं जिनका इसेंग कि अटमिक वह नमबर है वह होते हैं आईसोटोप्स सेम अटमिक नमबर क्या है अब किसी का अटमिक नमबर सेम है यानि उसमें नमबर अफ प्रोटॉन भी क्या होंगे तो अगर है तो अगर है दोजन का इस रॉप से ये रही है इनके अटमिक मास अलग अलग है इनके मास देखोगो लजवित टीनों के अलग अलग है बट इनका एक नंबर कि इस सबका अटमिक नंबर अतो एक यह न तो इने हमें अलग अलग जगह प्लेस करने की ज़रूद नहीं है यह सब एक में ही रख जाएंगे हाइडोजन के आईसोटॉप से हैं जहां हाइडोजन है यह वहीं होंगे इने डिफ्रेंट डिफ्रेंट कॉलम में रखने की आफसक्ता नहीं पड़ती और हमें अलगाल इनको दिखाने की जरुत भी नहीं पड़ती ठीक है तो अब देखोग पर सबका एक ही है तो सब इसी में है ठीक है वह सोव भी करने की जरुत नहीं है हाइडोजन और हाइडोजन के सारे आईसोटॉप वन पर आ जाएंगे इसी तरह से किसी के भी जो आईसोटॉप से जिसे कारवन का आईसोटॉप से 6C12 और 6C14 तो एकमिक मास के इसको एक ही स्थान देते हैं पर यहां एक ही स्थान देने का लॉजिक समझ में नहीं आता जबकि यहां पर अटमिक नंबर बोल दिया तो वह बात किलियर हो जाती है कि इसको एक ही स्थान मिलेगा दोनों छे नंबर छे हैं क्योंकि यह इसका अटमिक नंबर तो यह चीजे जब से उसको अटमिक नमबर तो ऑल दा आइसो टोप्स ऑफ एन एलिमेंट फॉल इन सेम पोजीशन सारे के सारे उस सेम पोजीशन पर आ जाते हैं और कोई कड़बड और कोई कंफ्यूजन नहीं होती है जैसा कि मेंडलीफ के प्रियोडिक टेवल में कंफ्यूजन होती थी क् को अच्छे से समझना है अगर हम चीजों को नहीं समझते है यह आंसर आप रट करके जो है वह एक्जाम पास्तों कर सकते हैं पर चीजे आपको याद नहीं रहने लिए long term में चीजे long term में तभी याद रहेंगी तब जब आप इनको अच्छे से समझेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है क्या रीजन है explanation को ध्यान से सुनेंगे तो उस चीज़ को ध्यान से सुना करें ध्यान से समझा करें ठीक है सीधे answer copy करने पर मतलग जाए करें क्लियर है नेक्स कोशन देखें अब नेक्स कोशन है नेम दा टू आलिमेंट यूबट एक्सेप्ट एक्सट टूसओ सो दा कैमिकल रियक्शन इसमलर टू मैंगडियसियम गैजियम के जैसी कैमिकल रियक्शन दिखाने वाले दो के नाम बताते हैं what is the basis of your choice और आपने जो उनको चुना है वो क्यों चुना है तो पहले तो आप देखो magnesium यह रहा यहां पर magnesium अब इसके जैसे इसकी जैसी chemical properties के जो element होंगे वो इसी group में हो सकते हैं ठीक है इसी group में हो सकते हैं वो Gaussian को सकता है वो स्ट्रौटियम को सकता है ठीक है वह बारियम हो सकता है ठीक है और रेडियम हो सकता है इस में से कोई भी दो element अगर हम लेंगे तो उन्की जो chemical property से यह सारे के सारे क्या है यह सारे के सारे फारट मेटल्स है य 게समत्रिक उसक्तुल्म तो अब एक्सप्लेशन देखो पूरे अंसर की सम्झों तो calcium, beryllium, सबसे ज़्यादा similar कौन होंगे इसके, क्योंकि जो सबसे नजदीक होंगे, magnesium के जो सबसे नजदीक होंगे, वो इसके सबसे ज़्यादा similar chemical properties रखते होंगे, इसी earth metal वाले group में, तो beryllium और calcium, share the similarities with magnesium, because they belong to the same group in periodic table, कौन सा group, group 2, also known as alkaline earth metal, कौन से हैं ये, alkaline earth metals है, this share the group placement indicate, they all have the two electrons in the outermost electron cell, influencing their chemical properties, अच्छा क्या बताया, कि जैसे इसका atomic number है 4, तो electronic configuration हो जाए कि 2,2, ये है 12, तो electronic configuration हो जाए कि 2,8,2, ये है 20, तो electronic configuration क्या हो जाए कि 2,8,8,2, तो बाद वाले cell में सब के कितने हैं, दो electron है, बाद वाले cell में कितने हैं, दो electron है, आउटर मोस्ट सेल में, इसी लिए इनकी जो chemical properties हैं, वो similar हैं, ठीक है, ये बात समझ में आगी, clear हो गया, तो जो इस तरह से group में जो रहते हैं, उनकी chemical properties सेम होती हैं, इसलिए उनने same group में रखा गया हैं, और ये सारे के सारे alkaline earth metal हैं, और हमने जो example जो लिये हैं, वो बिल्कुल जश्ट नजदीक वालों को लिया है, क्योंकि वही सबसे ज़्यादा similar properties रखेंगें, थोड़ा दूर हो जाने पर बड़े element हैं, उनकी chemical properties में थोड़ा सा variation आता है, क्योंकि उनमें जो है, ज्यादा cell होते हैं, electron cell, ज्यादा number of electron होते हैं, ज्यादा number of proton होते हैं, उसका थोड़ा सा फरक पड़ता है, पर जो करीब वाले होते हैं, उनकी ज्यादा chemical property मेंच करती हैं, ठीक हैं, क्लियर, इस question को, question है, name three elements, तीन elements के नाम बताने, जिन में single electron होता है, कहां, आउटर मोस सेल में, और दूसरा question है, कि दो elements के नाम बताओ, जिन में दो electron होते हैं, आउटर मोस सेल में, तीन elements बताओ, जिनका आउटर मोस सेल फिल्ड होता है, तो यह कोशन है, ठीक है, कि हमें क्या क्या बताना है, इन एलिमेंट बताने हैं, जिनके last cell में एक होता है, यानि अब तुम देखो, यहाँ पर, यह group 1 में, helium, पहले में कितना होगा, एक electron होगा, लीथियम में लीथियम का होता तीन तो दो इलक्ट्रोन फ़ससल में और आउटरमोस्त में एक ही होजाएगा फिर सोडियम में देखो सोडियम में 2,8,1 तो यहाँ भी आउटरमोस्त में एक हो गया तो यह गुरूप बन में जितने भी है वो सब इस तरह से जो है उनमें outermost cell में एक electron होता है तो lithium, sodium, potassium, hydrogen इन सब के outermost cell में कितना होता है एक electron होता है इस तरह से बता सकते हैं इसी तरह से magnesium, magnesium, calcium ये group 2 में हैं उनके outermost cell में दो electron होते हैं तो group 2 वाले जितने भी हैं देखो group 2 वाले जितने भी element हैं यह रहा group 2 इनमें beryllium है, magnesium, calcium, strontium इन सब में क्या हैं इनके outermost cell में दो electron होते हैं तो पहले 2,8,2 ये इसका electronic configuration हो जाएगी calcium 20 होता है तो उसमें हो जाएगा 2,8,8,2 तो outer most cell में सब में 2 electron हैं ठीक है इसी तरह से अब हमें बताना completely filled वाला जब outer most cell completely filled हो ऐसे तीन के नम तो आप जाओ group 18 में group 18 देखो तो group 18 कहा है ये रहा group 18 हीलियम, neon, argon, krypton, xenon, radon ये सब क्या हैं ये सब जो है नोबल के ऐसे हैं cell है वो completely filled होता है helium के outer most cell में 2 electron इसमें होते हैं neon में 2,8,10 होगे फिर argon में 2,8,8 तो इनके जो outer most cell हैं वो completely filled है देखो ठीक है इस तरह से हम बता सकते हैं neon, argon, xenon, group 18 के जो हैं इनके outer most cell क्या हैं वो completely filled है तो example आपको बताने थी तो आप कर पाएंगे इस question को easily question किया जा सकता ह ठीक है एक electron वाले हो गए lithium, sodium, potassium, जिनके outer most cell में 1 electron है, 2 में हो गया magnesium, calcium इसी तरह से जिनके outer most cell completely filled हो जाएंगे neon, argon, xenon, helium भी हो सकता है ठीक है कोई भी आप example बता सकते हैं इस तरह से next question देखें, next question है, lithium, sodium, and potassium are all metal that react with water, that react with water to liberate hydrogen gas, ठीक है, to liberate hydrogen gas, lithium, potassium, और sodium, यह क्या करते हैं, यह water के साथ react करके hydrogen gas बनाते हैं, ठीक है, आगे देखें, is there any similarity in the atom of these elements, इन में कोई similarity है, क्या है, यह हमें बताना है, question clear, फिर दूसरा question हो और है, fourth में ही, वो भी पहले question देख लेते हैं, helium is an unreactive gas, सब को पता है, helium जो है, वो noble gas है, neon is a gas of extremely low reactivity, यह भी noble gas नाती है, इसकी भी reactivity क्या है, बहुत कम है, helium भी जो है, वो react नहीं करती है, यह if anything, do their atom have common, इन दोनों atoms के बीच में क्या common है, हमें lithium, potassium, sodium के बीच में बताना था, क्या similarity है, और इसी तरह से हम helium और neon के बीच में बताना है, क्या similarity है, और यह आपको बहुत सारे बच्चों को परता भी होगा, ठीक है, क्या similarity है, तो lithium, जो है, इसका अगर हम electronic configuration देखें, तो य हो जाएगी, अगर मैं electronic configuration लिखो potassium की, तो वो हो जाएगी 2, 8, 8, 1, ठीक है, और अगर मैं sodium की electronic configuration लिखता हम तो वो हो जाएगी 2, 8, 1, यानि तीनों के इनके outermost cell में एक electron है, और अगर मैं helium की बात करूं, तो उसमें 2 ही electron होते हैं, और neon में 10 होते हैं, तो 2, 8, यानि इनके outerm cell completely filled है, complete filled है, तो ये noble gas है, और ये metal है, lithium, sodium और potassium क्या है, ये metal है, और helium और neon क्या है, ये noble gas है, ये तो इनके similarities है, तो पहले में हम कहें, क्या lithium, sodium, potassium में similarity है, यस, इनमें एक similarity है, कि ये सारे जो element है, तीनों element, इनके outermost cell में एक electron है, इनके outermost cell में एक electron है, ये ही इसमें similarity है, मैंने बता दिया, फिर helium और neon, इनके outermost cell जो है, वो completely filled है, हिलियम का outermost cell k-cell होता है, जिसमें कि दो electron होते है, वो दो पही complete filled हो जाता है, एल सेल में ओक्टेट कंप्लीट होता है नियॉन में तो यह दोनों हमारे नोबल गैस थे ठीक है तो यह similarity होगी सेकिंड में फर्स्ट इनमें सब में आउटर मोस सेल में एक लग्ट्रॉन था तो यह similarity इनकी होगी नेक्स्ट क्या करते हैं अब नेक्स्ट क्या कर रहा है इन दर प्रियोडिक टेवल आप सभी ने देखी होगी कही सारे क्वेशन में इसको आपको दिखाया वी है और समझाया विए बिच आर्डब अमेटल्स अमंग फिस्ट टैन एलिमेंट पहले दस एलिमेंट यह आपके सा दस आपके साथ ठाडबन सेवन नाइट्रोजन ए इस ऑक्सिजन नाइज फ्लोरिन और सिय यह यह हैं टैनेमेंट्स टीक है देखो जो पहले टैने परस्ट टैनेलिमेंटिस इनमें में मैटल क्या है प्र पोर्टैन ने था जाना दू श्य नाइट्रोजन, ओक्सिजन ये सब क्या है ये नॉन मेटल है। प् confirming देलमेंट में से मेटल के नाम कूछे गए थे। तो 10 metal आपको याद होने चाहिए और उनमें कौन metal है यह आपको clear होना चाहिए next question देखें next question है by considering their position in periodic table किस-किस के positions आपको periodic table में consider करनी है अभी उस पर आते हैं gallium, germanium, arsenic, selenium और beryllium यह पांच element है यहाँ पर दियें इनको आपको धिहान करना है which one of the following element would you expect to have maximum metallic characteristic कौन से में maximum हो गया क्या metallic characteristic यानि धात्वी गुण जिसे हम करते हैं metal metal की जो property हो किसमें सबसे ज्यादा होगी यह हमें बताना है ठीक है तो अब metal क्या होते है यह पता होना चाहिए और हमारे periodic table में कौन से metal सबसे ज्यादा strong metal है कौन से weak metal है यह हमें मालूम होना चाहिए जो आप periodic table देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो beryllium और gallium है beryllium और gallium यह इनमें most metallic है क्यों most metallic है क्योंकि यह group 1 और group 2 के element है group 1 और group 2 के element है ठीक है अब इसमें gallium जो है वो size में बड़ा है देखो यहां पर इसका electron loss करने की tendency है वो ज्यादा होगी क्योंकि इसके nucleus से दूर तक electron फैले होंगे ठीक है क्योंकि इसमें जो है ज्यादा cell होंगे ज्यादा cell होंगे तो कुछ electron बाहरवाले cell में वो आसानी से जो है वो energy gain करके electron जा सकते हैं इसको छोड़ करके तो जिनमें ज्यादा electron छोड़ने की tendency होती है वही ज्यादा metallic होते हैं तो gallium is more metallic than beryllium तो अगर जिसका size इतना बड़ा होगा पहली बात जो group 1 और group 2 के element है group 1 और group 2 के element है वो metallic है वो metallic elements है उनमें भी जो बड़े size के हैं उनमें metallic जो property है वो ज्यादा होगी bigger size अगर होगा तो उसमें metallic characteristic ज्यादा होगी ठीक है यह बात clear है तो अगर हम beryllium और gallium में तुल ना करें मैं इसको एक बार clear कर देता हूं तो जो beryllium है उसका atomic number है 4 तो electron भी इसमें 4 होंगे तो पहली कक्षा में 2 दूसरी कक्षा में भी 2 electron होंगे और gallium में जो है gallium का atomic number है वो है कितना 31 तो अगर हम इसके electronic लिखेंगे यह हो जाए कि 2 8 18 3 तो अब अगर देखें तो इसमें 4 सेल है तो जिसमें ज्यादा सयल होंगे उसका size बड़ा होगा तो laktron lose करने के tendency जौ है वह ज्यादा होगी तो जो आसानी से02 कर सकता है उसकी metallic characteristic है वह ज्यादा होगी तो हम कह सकते है Gallium की Battle characteristic है वह ज्यादा है किस की त Light कि Got Next बाग कि और दिये हुए वह non-metal या जो है वो सब सेमी कंड़क्टर जैसे यहां पर जर्मेनियम है यह सेमी कंड़क्टर है ठीक है और से नीचे जब हम आते हैं तो मेटलिक नेचर वह बढ़ती है ठीक है यह ध्यान रखेंगे और अगर हम उसमें देखेंगे left to right आएंगे left to right आएंगे तो वह बढ़ती है clear? next question देखें यह बड़ती है अब question देखें यह which of the following statement is not correct about the trends when going from left to right across the periodic table अभी बीछे में यह बात कर रहा था कि हम left to right जाएंगे तो क्या होगा यह top to bottom जाएंगे तो क्या होगा इस तरह के questions जो है पूछे जाते हैं periodic table में अगर हम move करते हैं तो देखें अगर हम left to right जाएंगे तो element become less metallic in nature यह बात सही है अगर आप इधर से इधर जाएंगे इस direction में left to right जाते हैं तो देखेंगे कि यह जो element है जो left side पर हैं यह metal है और जैसे जैसे हम जो है right side पर बढ़ते हैं तो non metallic characteristic increase होती है metallic characteristic जो है वो decrease होती है तो element become less metallic यह बात सही है अभी हमें incorrect बताना है incorrect बताना है number of valence electron increase number of valence electron increase यहाँ पर valency कितनी होगी 1 फिर 2 फिर 3 फिर 4 फिर valence जो है फिर घटने लगती है फिर फिर 3 2 1 फिर बढ़ने लगती है इस तरह से valence बढ़ती घटती है तो यहाँ पर हम जो है इसको पूरी तरह सही नहीं कह सकते सुरुवात में जो है left to right जाने पर बढ़ती है तो आगे देख लेते हैं कि क्या हो सकता है कोई बिल्कुल और भी ऐसा इस्टेट्मेंट दिया हो जो पूरी तरह गलत हो अगर हम जो है लेफ्ट से राइट जाते हैं तो उन में जो क्या होगा कि उनकी बहारी कक्षा में इलक्ट्रों की संख्या बढ़ती क्योंकि number of proton center पर जाता होंगे बहार electron भी होंगे और उन पर जो attraction force है वह भी बढ़ेगा तो यह statement जो है पूरी तरह जो है वह गलत है तो हमें वही बताना है कि कौन सा जो है वह गलत है सही नहीं है ठीक है होते हैं या basic होते हैं बताओ यह तो हमने पिछले चैप्टर में बढ़ा था metal के oxide जो metal oxides जो होते हैं उनकी नेचर basic होती है और जो non-metal होते हैं उनकी नेचर acidic होती है तो जैसे जैसे हम left to right जाएंगे तो non-metal जो नेचर है elements की वह बढ़ती है इसका मतलब जैसे हम left से राइट जाएंगे तो oxides भी acidic होते चले जाएंगे दोनों बात ठीक है यह तो सही statement है तो गलत कौन सा था यही गलत था कि atom जो है वह आसानी से electron loss कर देंगे left से right जाने पर तो यह गलत है ऐसा नहीं होता है जैसे जैसे हम left से right जाते हैं तो elements का size बढ़ता जाता है यानि cell में जो number of electron है वो बढ़ते जाते हैं और number of electron बढ़ते हैं साथी साथ यहां पर proton की संख्याव बढ़ती है तो इनके बिच attraction force बढ़ता है तो easy नही element के लिए इसलिए यह statement गलत है गलत दिया हुआ है next देखें अब बहुत easy question है एक element x वो chloride के साथ जो है chlorine के साथ react करता है और बनाता है x chloride xcl2 which is a solid with high melting point यह एक solid है यह बता दिया और इसका melting point है वो भी high है यह बता दिया तो x क्या होगा यह आपको बताना है हमारी periodic table में x जो element है वो क्या होगा तो ऐसा जिसका chloride जो है वो solid हो और उसका melting point हाई हो तो यह है magnesium क्या है magnesium जिसकी valence होती है 2 ठीक है magnesium का atomic number होता है 12 तो 12 को हम लिख सकते हैं 2 8 2 यह electronic configuration हो गया तो melting point है वो भी high होता है high melting point हो ठीक है तो यहां पर अपना option b correct है next देख्या which element has two cell both of which are completely filled with electron कौन सा element है जिसमें दो cell है और दोनों completely filled है तो यह हो जाएगा neon क्यूंकि 2 8 10 होती है इसका atomic number और इसके जो दोनों cell है k cell हो जाएगा 2 l cell हो जाएगा यह दोनों completely filled हो जाएगा electronic configuration इसकी 2 8 2 होगी तो यह होगी magnesium की 2 8 2 12 पे होता है magnesium तो इस अभी आद करना answer B का answer हो जाएगा ठीक है तो यह हो जाएगा magnesium ऐसे ही ठीक है अभी हमने neon कर लिया neon दस होते हैं 2 8 किसकी electron कर लिए a total of 3 cell 3 cell होने चाहिए with 4 electron in valence cell लाश्ट में 4 होने चाहिए 3 cell है और लाश्ट में 4 electron है तो लाश्ट में 4 electron है तो इसमें 14 हो गए तो 14 पे कौन होता है silicon silicon हो जाएगा दो cell है और लाश्ट में 3 electron है दो cell है और लाश्ट में 3 electron है यह नि 5 पांच पे कौन हो गया पांच पे हो गया बोरॉन बोरॉन हो गया ठीक है twice as many electron in the second cell of its first cell ऐसा कौन है जिसके first cell से दुगने element होते हैं second cell में तो दो यहां उसके दुगने चार यहां तो चार पे है beryllium चार पे है beryllium तो यह सारे element के हमें नाम बताने थे क्योंकि अगर हमें उनकी electronic configurations के बारे में बता होगा तो हम easily इनके नाम बता पाएंगे जैसे मैंने आपके सामने यह बताए ठीक है ऐसे जिसके 2 completely filled है नियौन हो गया 28 completely filled होते है नियौन के 2 cell होने चाहिए फिर magnesium 282 इसी का होता है 12 पे magnesium silicon 284 ठीक है 284 चार होने चाहिए थर्ड सेल में यही तो बोला था ठीक है तीन सेल होने चाहिए और थर्ड सेल में 4 electron होने चाहिए फिर कहरा है दो सेल होने चाहिए और लाश्ट वाले में 3 electron होने चाहिए तो boron हो गया ठीक है फिर कहरा है कि यहां पर twice as many electron in the second cell of its first cell तो second cell के दुगने होने चाहिए तो 6 पे हाँ चाहर पे नहीं 6 पे बताना तो 6 पे हो जाएगा carbon ठीक हो पिछले पीछे मिश्टेक होगी तो सही कर लेंगे तो 2-4 टोटल होगे 6 तो 6 पे होता carbon 6 C 12 ठीक है सब तो आपको यह इस्ट्रक्चर भी पता होने चाहिए के लियर है इस तरह से हमें यह elements पहचानने थे जब आपको कम से कम सुरू के 20 elements है उनके तो आपको electronic configuration बिल्कुल रटे होने चाहिए उनके atomic number आपको याद होने चाहिए और एक से 20 तक जो है सारे elements के नाम याद कर लिए क्या क्या है एक से 20 तक elements एक बार में रिवाइज करेंगा है hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminum, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium तो यह 20 आपको याद रहने चाहिए कम से कम इतने elements तो आपको याद बने चाहिए चलो next देखते है question है what property do all elements in same column of periodic table have as the boron have in common तो ऐसे जो boron की property है वही उस column की property है ठीक है कौन-कौन से property है जो उस column की property है और वो boron की property है यह बताना है इसी तरह से fluorine वाले column के बताना है तो fluorine देखो fluorine कहा है तो यह दोनों पता होने चाहिए पहली बात तो यह group third A में होता है boron ठीक है boron और उसका पूरा column यहाँ पर represent कर दिया इसमें almonium है, galenium है यह सब element है तो इनके कौन सी property है जो यह common है क्यों इनको एक column में रखा गया है जबी तो रखा गया है जो भी इनकी property common है और अगर मैं बात करों फ्लोरिन की तो फ्लोरिन यह 7th A में है ग्रूप 7th A में ठीक है यह तीसरे ग्रूप में है और यह साथवे ग्रूप में है अब इनकी क्या property जो है common है यह हमें बताना है देखो तो थर्टीन एक जो ग्रूप नंबर होता है थर्टीन होता थर्ट एक जो है उसको हम ग्रूप 13 भी कह सकते हैं तो कौन सा ग्रूप 13 इसमें है बोरॉन एलमूनियम ठीक है गेलियम इंडियम और इस तरह से ठीक है यह सारे एलमेंट यहां पर दिये हुए अब यह जो एलिमेंट है इनकी क्या property common है बताओ इसका electron configuration हो जाएगा दो तीन पांच होते है ने और क्योंकि बोरॉन इनमें नौन मेटल है बाकी जो है वो मेटल है यह सब क्या है मेटल है यह अलग बात है ठीक है यह property अलग है इसे हम कहते है अपवाद क्या है कि बोरॉन अपना नौन मेटल है यह बाकी नीचे जितने भी है यह सब क्या है यह मेटल है ठीक है और गुरूप कौन सा है गुरूप को बोला जाता है या तो थर्ड ए कहेंगे यह कहेंगे गुरूप 13 और वैलेंस सेल में इलक्रॉन है तीन इसी तरह से जो सेकेंड पार्ट है फ्लोरीन का जो पूछा है फ्लोरीन कौन से गुरूप में यह हम इसे कहेंगे गुरूप 17 इसको हम गुरूप 17 भी बोल सकते हैं यह सारे हेलोजन्स हैं यह सब हेलोजन्स है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ठीक है यह सब क्या है हेलोजन है हैं और गुरुप 17 में हैं अगर मैं फ्लोरीन का इ inbox देखेंगा। तो व्लोरीन का इutral ऐगा ? 2, 7 क्लॉरीन का kya हो जाएगा ? 2, 8 , 7 नो आट , बोरोन का हो सल्रा झायोगा Blair यानि सब के जो वैलैंस बेस सेल में इस वह कितने है? सात ठी नहीं 7 अधी सेल सात इलेक्ट्रोन हैं ठीक है और यह 17 गुरुप में हैं और यह सब कह सकते हैं हैलोजंस है इनने हम हैलोजंस के नाम से जानते हैं फ्लोरिन ंगूरुक को हम हैलोजन जानते हैं तो यह सारी जो कमशन प्रॉपर्टी क्लिक जानते हैं अब ⑫ नेक्स्ट कोशिन देखें ग्रें एक यह एक अटम है जिसके अलेक्टर्णिक वक्रिकेशन दो आठच साथ यानि सात्र उसका एक्टर्णिक नंबर होगा सिंपल सी बात है से जोड़ लो अब सत्रा पर कौन है ने सट्रा पर क्लोरिन है पर पर क्लोरिन है तो विज वाट इस the atomic number of element electronic configuration का सम जो होता है वही उसका atomic number होता है यह हमें पता चल गया which of the following element would be chemically similar अब इसके similar कौन होगा दो आठ साथ के similar कौन होगा वो जिसके दो साथ हो fluorine similar है इसके या ठीक है अभी fluorine क्या है होगा हमारे है तो फ्लौर्ण किसमें भी पर एक हलोको में और और चैसा voice अईयोडिन यह सब हमारे है जर्टέρन से इस तरह साथ प्र मतें जाएंगे ठीक है, तो atomic number is equal to the number of electron, तो number of electron ते 17, तो atomic number find हो गया, configuration 287, similar हो जाएक कि इसके, fluorine के, fluorine में 9 होते हैं, तो fluorine हो जाएगा 2 और 7, एक्सकी electronic configuration हो जाएगा, इस तरह से आप answer कलते हैं, या ब्रोमीन का एक्जांपल दे सकते हैं, तो ब्रोमीन में होते हैं, कितने, 287, तो total कर लें इसका, कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 35, 35, ठीक है, अब next देखें, question है, the position of three elements, A, B, C, यह हमें बतानी है, गुरूप 16 में यहाँ पर B, और गुरूप 17 में A और C, यह periodic table में आपको पता होना चाहिए, गुरूप 16 है, पूरा याद होना चाहिए, गुरूप 17 होना चाहिए, सारे गुरूप आपको याद होना चाहिए, तो आप पहचान पाएंगे कि यह कौन सा है, अब question क्या है, state weather A is metal और non-metal, अब गुरूप 16 है देखो, गुरूप 16 है जिसे हम 6 A भी कहते हैं, यह है, ठीक है, ऑक्सीजन वाला गुरूप, और दूसरा गुरूप 17 है, यह फ्लोरीन गुरूप, जिसे 7 A भी कहते हैं, अब इसमें B कौन सा होगा, 1, 2, 3, 4, फोर्थ एलिमेंट, यह होगा B, ठ ठीक है, यह होजाएगा B, और A कौन सा होगा, A होजाएगा यह क्लोरीन, और C कौन सा होगा, C यह फोर्थ एलिमेंट, यह होजाएगा आयोडीन, तो अब हमें बताना है, A metal है या non-metal है, फिर बताना है कि C, C जादा रियक्टिव है कि A, और लेस रियक्टिव है A से, C, A से जादा रियक्टिव है या कम रियक्टिव है, Will C be larger or smaller than in size B, C का size B से बड़ा होगा या छोटा होगा, आयन किस पिरकार के होगे, केट आयन या एन आयन, किसमें, एलिमेंट A में, तो चार कोश्चन है इस टेबल से, ठीक है, आप देखो एक एक करके, इस टेबल में जो A है, A क्या है, वो non-metal है, कौन था A, A था chlorine, A, और chlorine क्या है याँपर, non-metal है, fluorine, chlorine, bromine, iodine, ये था, तो chlorine हो गया non-metal, पहला कॉश्चन क्लिया, वैसे bromine, iodine सभी ये non-metal है, C is more reactive or less reactive than A, तो C ये रहा, A ये रहा, यानि chlorine और iodine में, तो chlorine ज्यादा reactive होता है कि iodine, iodine ज्यादा reactive होता है, यानि chlorine iodine से कम reactive है, तो हम कह सकते हैं, C is less reactive than iodine, ठीक है, और B और C में किसका साइज जो है, वो बड़ा होगा, किसका साइज छोटा होगा, यहाँ पर देखेंगे, तो B गुरुप 16 में हैं, और C जो है, वो गुरुप 17 मे होगा, तो कि इसमें number of electron ज्यादा होने से, और proton ज्यादा होने से, फरक क्या पड़ेगा, कि number of cell दोनों में equal होगे, और electron ज्यादा होने से, और proton ज्यादा होने से, attraction force बढ़ेगा, उसका size थोड़ा सा, छोटा हो जाएगा, यह बास समझना, कि अगर cell बराबर हैं, electron ज्यादा तो size चोटा हो जाता है तुलनात्मा ग्रूप से क्योंकि electron and proton के बीच attraction force ज्यादा होता है ज्यादा electron ज्यादा proton तो एक दूसरे को और आकरसित करेंगे और कम space गेरेंगे जब number of cell equal है अगर cell ज्यादा होते तो simple सी बात है जिसमे number of cell ज्यादा है उसका size बढ़ा होगा पर यहां B और C के case में group 16 और group 17 में यह दोनों जो है चौथे number के element है इनमें number of cell equally होगा number of cell पर कोई फरक नहीं पड़ेगा number of cell सेम है इसमें भी 4 cell होंगे या 5 cell होंगे और इसमें भी 5 cell होंगे तो 5 कक्षा इसकी है 5 कक्षा इसकी है पर C में electron जादा है इसलिए उसका size चोटा है यह बात समझने इसके चार ओर भी जो है पांच कक्षा में electron पाये जाएंगे और उसके चार ओर भी पर electron जादा होने से वो कम space लेंगे ठीक है दोनों जो है same row में इस्तिध है clear है A will form anion A will form anion और ketion तो अब यह क्या है सवाल क्या था A को ले कर गे था A था हमारा chlorine chlorine होता है 17 उसका atomic number है 287 अब 287 है तो इसको अंतिम कक्षा को जो है इसमें 7 electron है last orbit में 7 है तो यह 7 के साथ छोड़ तो नहीं सकता एक gain कर लेगा और एक electron gain करके यह कि अपने आपको जो है complete कर सकता है जब एक electron gain करेगा तो यह negative charges पर आजाएगा और negative charges पर होता है वह क्यालाता है जिसका अटमिक नमबर है साथ, फॉस्फोरस फॉस्फोरस जिसका अटमिक नमबर है पंदर है और बिलॉंग तुदा गुरूप 15, दोनों जो है गुरूप 15 से बिलॉंग करते हैं, अच्छा, ठीक, इन में से कौन ज्यादा इलक्ट्रो नेगेटिव होगा और क्यूं यह बताना है, फिर पांच को इसको 2s2 और 2p3 यह पांच का जो है दूसरे सेल में है तो s और p में दिवाइड करोगे तो s में आ जाएंगे 2p में तो 3 अगली क्लास में पढ़ते हैं और यहां पर आगर आपको बता है तो पहले 1s2, 2s2, 2p3 तो यह होगे, पी में मैकसिमम 6 आ सकते हैं जैसा कि मैं पता है दूसरे और विट में 8 होते हैं तो s में आगे 2p में 6 आ सकते थे पर यहां तो पांच ही है तो तीन हो गए यहां पर यह के लिए हो गया अब फॉस्फोरस है फॉस्फोरस 15 15 यानि 2-8 पांच अब देखो 1s2 पहले का हो गया पर 2s2 2p6 यह कंप्लीट हो गया ठीक है के सेल पूरा एल सेल पूरा अब एम सेल पर देखो 3s2 3p3 तो यह हो गया अब इसमें हम देखें तो electronegativity क्या करेगी डिक्रीज करती है जब हम किसी कॉलम में उपर से नीचे जाते हैं फ्रॉम टॉप टू बॉटम टॉप टॉप ट जैसे जैसे उसका जो size है बढ़ता जाएगा उसमें अब ऑघ्रकविटी घठती जाएगी दिक है नंबर ऑघ्र बढ़ते जाएंगे अब नेक्स पोश्चन देखें वाइट आपको पता चल जाती है क्या होगी जहां एक्टम लोकेट्टिटैड उससे ही पता चल जाती है क इसकी electronic configuration क्या होगी यही पूछा है ऐसा क्यों होता है कैसे पतत जाती है हो ठीक है तो modern periodic table में जो एटम है वो similar electronic configuration वाले एक साथ रखे गए यानि एक column में रखे गए same column same column का कहने का मतलब है कि जिनकी electronic configuration same है उन्हें इस तरह से column में रखा गया है है ठीक है hydrogen, lithium, sodium, potassium यह सब एक column में रखे गए क्यों क्योंकि इनकी electronic configuration है वो similar है इनके सब में valence cell में electron बराबर होगे लाश्ट वाले cell में जो electron है वो same होगे इसी तरह से सभी column में elements को रखा गया है और inner group the number of valence electron remains same अभी मैंने बता है valence electron जो है और किसी भी group में आप देखोगे तो same होंगे इसमें जैसे valence electron 1 है इसमें वैलस EleK drove आप में इसमें तीन फहोंगे, इसमें 4 उख ऑऊई होंगे तो सॉमें सेख होगे इस तरह से न्टिम कक्षा रहोंगे वो सम में same होगे टीक है अब नेक्स देखें इन अ मॉटर्ण पिडियोडिक टेबल केल्सियम का अटमिक नमबर कितना है 20 अब यहां देखेंगे यह है कल्सियम का अटमिक नमबर है 20 इस सरांड़िड वाइध अलिमेंट ओफ एतोमिक नमबर 12 19 21 38 इसके चार और देखो 12 वाला मेगनेशियम 19 यह एक फॉसफोर से ठीक है और पर विपो टेसियम है और इस्ट्रॉंटियम है और यहां पर इस्केंडियम के बूच आप इसके चार और ये चोर एलिमेंट तो मैगनेशियम और इस्ट्रॉंटियम है इनकी जो physical और chemical properties होंगी वो सेम होंगी किसकी calcium क्योंकि यह सेम column में है horizontal इनकी properties मैं इस नहीं करती है पर column में जो होते हैं उनकी same properties होती है हम दो को pick करेंगे ना कि दो side वालों को pick करेंगे तो column में जो properties होती हैं वो same होती है सिंपल सी बात है क्योंकि atomic number कितना था उसका 20 तो 20 था तो उसकी जो chemical property एक सेक्ट हाँ यह मैंने गलत इसको जो है मिटा लिए अभी के लिए कि कैल्सियम यह रहा 20 इसका जो है atomic नमबर है और इसके जो सबसे ज्यादा similar किसका होगा है तो क्योंकि यहां पर अगर हम कोई एक पिक करना है जिसके physical chemical properties के सेम हो तो हम पिक करें किसको magnesium को element of atomic number 12 has the similar chemical properties as that calcium has which this is because both of them have same number of valence electron magnesium में valence electron कितने होंगे दो लासल में calcium में भी कितने होंगे दो ठीक है और strontium में भी कितने होंगे दो तो सब में जो है valence electron यहां पर same है और valence electron same होने से जो है इनकी जो chemical properties है वह सबसे ज्यादा match करती है इस तरह से clear दो आठ अठारा है आठ दो यह होगा इसका स्ट्प्ट चलाए नेक्स्ट कोशन देखें कि compare and contrast the arrangement of element in man leaves periodic table and the modern periodic table हमें man leaves की जो periodic table है उसकी तुलना करनी है modern periodic table से ठीक है compare करना है तो यह question है last question है इस chapter का बहुत important question है इन दोनों periodic table को compare करना है देखो सबसे पहले एक पॉइंट को समझे कि man leave की periodic table है वह atomic mask के according arrange की गई थी atomic mask increasing order में उसको arrange किया गया था और modern periodic table atomic number के increasing order में arrange की गई है यह बात clear है तो यह वाली जो table है यह atomic mask के according arrange की गई थी ठीक है यह हमने पहले भी कई सारे question में discuss किया है और यह atomic number के according ठीक है atomic number के बढ़ते किरम में इसको arrange किया गया इसमें अगर हम देखें तो इसमें 8 group है और modern periodic table में 18 group है कितने 18 group है इसमें तो दूसरा जो difference है वो यह हो जाता है कि man leave की table में 8 group थे और modern periodic table में 18 group है ठीक है और हर एक group जो है उसको subgroup में divide किया था man leave table में subgroup कौन से थे a और b a और b subgroup में आप 20 के बाद जाओगे तो यहां देखोगे एक ही group के अंदर उपर और नीचे element रखे गए हैं देखो इस तरह से man leave के table थी उसमें subgroup थे ठीक है यह subgroup थे उपर नीचे elements को रखा गया था एक ही box के अंदर और एक ही group के अंदर तो a और b में divide कर दिया था उपर वाला a हो जाता था और नीचे वाला b subgroup हो जाता था ठीक है एक है और b subgroup में divide कर दिया था इसमें कोई subgroup नहीं था model periodic table में फिर group of noble gas was not present noble gas के लिए कोई group अलग से नहीं बनाया गया था ठीक है noble gas इधर उधर थी noble gas का group इसमें नहीं था इसमें man leave के table में और जबकि यहां पर group 18 में specially noble gases को रखा गया है ठीक है modern periodic table में यह बात ठीक है तो यह आप लिख लेंगे group of noble gas was not present as noble gas was not discovered at that time उस समय तक noble gases की खोज ही नहीं होई थी तो इसलिए noble gas का कोई special group उसमें नहीं था और हम modern periodic table में separate group is meant for the noble gas a separate group is meant for the noble gases especially a group है जिसे हम बोलते है group 18 क्या बोलते है group 18 या उसको हम 8th a भी कहते है there was no place for isotopes isotopes के लिए कोई स्थान नहीं था man leave के periodic table में और उस वज़े से जो है problem होती थी क्योंकि वो table atomic mask according थी और जिनका जो है atomic number सेम होता तो उनको कहां रखें उनको अलग होने से अलग अलग जगे रखना पड़ता जबकि element वह सेम था तो एक confusion create हो जाती थी जब हम उसको atomic mask according करते है कि isotopes में क्या होता है कि isotopes जो होते हैं उनको atomic number तो सेम होता है उनका atomic number क्या होता सेम होता अपर atomic mask डिफरेंट डिफरेंट होता है atomic mask क्या होता वो सेम नहीं होता है atomic mask not same अब दिक्रत क्या है जैसे कि hydrogen है 1h1 और 1h2 क्योंकि अगर हम atomic mask के अरेंज करते हैं तो इन दोनों के लिए अलग-अलग इस्थान होना चाहिए जो कि नहीं दिया गया था जो कि मेंडलीव के टेबल में नहीं था अब modern periodic table जो थी वो atomic number के according थी और क्योंकि इनका atomic number सेम है तो उन्हें अलग-अलग इस प्थान की जरृत ही नहीं थी यह problem rectify हो गई थी किसमें this problem has been rectified यह आपको दिखनी रहोगा तो मैं बोल देता हूं this problem has been rectified as lot are determined according to atomic number atomic number के according रखने से यह problem खुद ही rectify होगी isotopes को अलग से इस्थान देने की जरृत ही नहीं पड़ी पर man leave की table में यह जरृत थी उरको देना चाहिए था पर दिया नहीं था यानि उसको isotopes को अलग जगह देनी पड़ती और वो दी नहीं गई isotopes तो थे ना 1H1 1H2 1H3 यह तो थे पर उनके लिए अलग-अलग स्थान नहीं था पर इसमें यह 1H1 है की 1H2 है की 1H3 है कहां है अब यहां पर क्योंकि इनका atomic number सब का सेम है तो यह एक ही जगह रखा जा सकता यहां आपको कोशन है तो वह कोशन आप जो है मुझे भेज सकते हैं ठीक है उसके लिए आपको जो है Instagram का भी लिंक दिया हुआ है Facebook का भी है पीडिएफ आपको टेलिग्राम पर प्राप्त हो जाएगी ठीक है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं इन सब को किलियर है थैंक्यू गाइस थैंक्स फॉर वच्छिंग